Welcome viewers, हाय। आज हम आपके साथ बात करने जा रहे हैं Adiyo ke dard के बारे में। जी हाँ, आजकल एड़ियों के दर्द की समस्या काफ़ी बढ़ गई है, इसलिए आज हम इसके बारे में बताएंगे कि यह क्यों है और कैसे ठीक हो सकती है। इससे पहले कि हम इस टॉपिक पे आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। पाएं एड़ियों के दर्द से मुक्ति। आजकल पेट और सिर की बीमारियों के चलते एड़ियों के दर्द की बीमारी ज़्यादा बढ़ रही है। इनके अलावा और भी कारण होते हैं एड़ियों के दर्द के, जो आज हम आपको बताएंगे, साथ ही उनका इलाज भी बताएंगे। एड़ियों के दर्द के कारण: ज़्यादा लंबे समय तक खड़े होकर काम करने से एड़ियों में दर्द होने लगता है। पेट की खराबी होने से शरीर की वायु यानी वात पैरों में चली जाती है, जिसके कारण भी एड़ियों में दर्द शुरू हो जाता है। नींद की गोलियों का सेवन करने से भी एड़ियों में दर्द हो जाता है। हाई हील पहनने से तो एड़ियों में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। ज़्यादा भारी सामान उठाकर चलने से भी एड़ियों में दर्द होता है। ज़्यादा लंबे समय तक एक ही अवस्था में बैठे रहने से भी दर्द बढ़ जाता है। Adiyo ke dard ka ilaj. रात को सोते समय दूध में हल्दी डालकर पीने से बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा, लेकिन ध्यान रखें कि दूध में चीनी न डालें, क्योंकि मीठा खाने से दर्द बढ़ता है। नंबर दो, पैरों के पंजों पर खड़े होकर एक्सरसाइज करें। नंबर तीन, थोड़ा सा तिल का तेल लेकर उसमें तीन लहसुन की कलियां डालकर उसमें आधा चम्मच अजवाइन का मिलाकर उसे हल्का सा भूरा होने तक भून लें। इस तेल से दिन में दो तीन बार मसाज करें, दर्द से मुक्ति मिलेगी। रात को गर्म पानी से सेंधा न, गर्म पानी में सेंधा नमक डालकर पैरों को धो लें। इससे एड़ियों को सेक मिलेगी और काफ़ी आराम भी मिलेगा। फिर पैरों को तौलिए से लपेटकर कुछ समय बाद ही खोलें। आशा है आपको हमारा video पसंद आया होगा। ऐसे ही और video देखने के लिए प्लीज़ हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। Healthy lifestyle और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thehealthylifestyle.in पर भी विजिट कर सकते हैं। धन्यवाद।